आज का वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है, इसलिए लास्ट तक ज़रूर देखना। तो कल भारत वर्सेस अफगानिस्तान का तीसरा और लास्ट टी ट्वेंटी मैच था और ये सबसे रोमांचक मैच बन गया क्योंकि कल मैच के विनर का फैसला दो Super Over के बाद हुआ। कल टीम इंडिया की शुरुआत बहुत खराब रही और ऐसा लग रहा था कि वो गेम हार जाएंगे क्योंकि यशस्वी जायसवाल ने केवल चार रन बनाए, शिवम दुबे एक रन, virat kohli और संजू सैमसन जीरो रन पर आउट हो गए थे। लेकिन rohit sharma और रिंकू सिंह पिच पर टिके रहे और शानदार पार्टनरशिप की, जिसमें rohit sharma ने उनसठ गेंदों पर एक सौ इक्कीस रन बना डाले एंड रिंकू सिंह ने उनतीस गेंदों में उनसठ रन बनाए और उन्होंने बीस ओवर में दो सौ बारह रन का टारगेट दिया। जवाब में अफगानिस्तान ने भी बीस ओवर में छह विकेट पर दो सौ बारह रन बना लिए। इसके बाद मैच Super Over में पहुंच गया। टीम इंडिया को पहली बार एक मैच में दो Super Over खेलने पड़े। फर्स्ट Super Over में अफगानिस्तान ने सोलह रन बनाए, भारत को सत्रह रन बनाने थे, लेकिन rohit sharma, यशस्वी जायसवाल और रिंकू सिंह मिलकर सोलह रन ही बना सके। इसके बाद दूसरा Super Over हुआ। इसमें भारतीय टीम ने पहले बैटिंग की और ग्यारह रन बनाए। इस बार रोहित और रिंकू के अलावा संजू सैमसन ने बल्लेबाजी की। अफगानिस्तान को बारह रन का लक्ष्य मिला। अफगान टीम सिर्फ एक रन ही बना सकी। रवि बिश्नोई ने दो विकेट लेकर टीम इंडिया को जीत दिला दी। अफगानिस्तान के मोहम्मद नबी और रहमानुल्लाह गुरबाज दूसरे Super Over में खाता भी नहीं खोल सके। भारतीय टीम ने Super Over में मैच को जीतकर सीरीज तीन जीरो से अपने नाम कर ली और player of the series Shivam Dube बने और player of the match rohit sharma रहे। और मैच के बाद rohit sharma के पोस्ट की कुछ तस्वीरें उनके इंस्टाग्राम पर और उनकी पोस्ट पर सुरेश रैना ने कहा, GOAT for a reason, well done skipper and really he is the greatest of all time. और इस दौरान एक मज़ेदार सीन भी हुआ जब virat kohli ने काफ़ी ऊंची छलांग लगाकर बाउंड्री के पास एक कैच पकड़ा और उनका गेंद पकड़ने का तरीका काफ़ी हद तक जसप्रीत बुमराह के बॉलिंग एक्शन से मिलता जुलता लग रहा है। They looked quite similar. और एक बात, जब हर कोई पिक्चर्स क्लिक करने के लिए तैयार हो रहे थे तो देखिए कि विराट कैसे पिक्चर्स क्लिक करने के लिए फिसलते हुए आए। Literally yesterday's match was worth watching. So if you like this video please hit that like button and don't forget to subscribe to this channel.